तो यहाँ पे आप देख सकते हो Galaxy S21FE Snapdragon 888 variant को जो है February का Security Patch Update आया है। साइज़ है यहाँ पे 310 MB, करते हैं इसे डाउनलोड। और इसके बारे में आप और भी जान सकते हो यहाँ पे इनके इस वेबसाइट पे विजिट करके अपडेट के बारे में। तो यहाँ पे आप देख सकते हो एस्टिमेट कितना टाइम ले रहा है डाउनलोड होने के लिए, तो इसे होने देते डाउनलोड। तो अपडेट यहाँ पे डाउनलोड हो चुका है, करते हैं अब इसे इंस्टॉल। तो यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरह से इंस्टॉल हो रहा है। और ये जो वीडियो है मैं शूट कर रहा हूँ Galaxy S21FE Exynos 2100 variant से। तो अभी ये होगा रीबूट, ये हो गया फ़ोन हमारा रीबूट, वन यू आई ये कंप्लीट हो जाए। तो यहाँ पे देख सकते हो 94%, इसमें ज़्यादा टाइम लगा है, 2 से 3 मिनट लगे हैं। ऑप्टिमाइजिंग ऐप्स, और ये फ़ोन हो चुका है हमारा रिस्टार्ट। ये हो गई सारी चीज़ें लोड। और मैं आपको बताऊंगा इसमें कुछ अगर प्रॉब्लम्स वगैरह होंगी अपडेट में तो आपको डेफिनेटली अपडेट करूंगा। अभी तक तो यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, फिनिशिंग सिस्टम अपडेट। तो इस तरह से हमारा Galaxy S21FE Snapdragon variant update हो चुका है हमारे फर्स्ट February के Security Patch पे। और यहाँ पे आप देख सकते हो कोई भी अपडेट अभी यहाँ पे नहीं दिखाएगा, your software is up to date, इस तरह से।